Hi everyone, welcome back to my channel. आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। एंड क्योंकि आज संडे है, मैंने एक DIY mask review करनी है। साथ साथ मैंने कुछ चीज़ों को साथ में लाकर एक छोटा सा क्लीन अप रूटीन क्रिएट किया है, जो आप हफ्ते में एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अगर आपकी स्किन उन चीज़ों से एलर्जिक ना हो। सो अब चलते हैं mask की तरफ, पर उससे पहले जो लोग मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं जी, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। और आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरा नाम नटालिया है और मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है, so please go check it out. So आप चलते हैं mask की तरफ। अब जी mask बनाने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो है हल्दी यानी कि turmeric, दूसरी है Honey यानी कि शहद, और तीसरा जो है Aloe Vera Gel. अगर आपके पास एलोवेरा प्लांट हो तो वंडरफुल, आप वो यूज़ कर सकते हो, पर अगर आपके पास नहीं हो तो आप readymade aloe vera gel use कर सकते हो। पर मेक श्योर जो Aloe Vera Gel हम परचेज़ करते हैं वो ज़्यादा ग्रीन ना हो, क्योंकि ज़्यादा ग्रीन होने से मतलब उसमें ज़्यादा केमिकल्स होती है। आप नेचुरल Aloe Vera Gel देखते हो तो वो ट्रांसपेरेंट होता है। सो मेक श्योर जब भी आप Aloe Vera Gel परचेज़ करते हो तो ट्रांसपेरेंट Aloe Vera Gel परचेज़ कीजिए। ये है फेस शॉप का Aloe Vera Gel जो मैं यूज़ करने जा रही हूँ। मैं ये जेल मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मैंने काफ़ी यूज़ किया है एंड ये ट्रांसपेरेंट है। ये हो गया जी mask के लिए। अब जो क्लीनअप की जो स्टेप्स है मैं वो आपको बताने वाली हूँ। तो फर्स्ट स्टेप जी है Cleansing, जो मैंने हालांकि ऑलरेडी कर दिया है Cleansing. Cleansing के लिए मैंने ये Kama Ayurveda soap free cleanser use किया है। ये एक माइल्ड एक्सफोलिएंट है। इसके ऊपर भी मैंने अलग सा एक Review बनाया है, वो भी आप चेक कर सकते हो। सो ये मैंने यूज़ किया है एज अ फर्स्ट स्टेप। अब दूसरी स्टेप है Steaming का सा एकदम हल्का सा Steam कर दिया मैंने फेस को, वो भी आठ मिनट के लिए अप्रॉक्सीमेटली मैंने अपने फेस को Steam कर दी है। और Steam करने के बाद जो है हमारे पोर्स जो है डायलेट होते हैं, जो Cleansing का जो प्रोसेस है वो थोड़ा इजी हो जाता है फेस पे। तो white heads और black heads है वो मैंने नाक पर से निकाल दी है और उसके लिए मैंने यूज़ किया है ये black head white head remover. अब मेक श्योर जब भी आप ये यूज़ करें तो इसे स्टेरलाइज और क्लीन ज़रूर कीजिए। ये ना एकदम हल्के हाथों से यूज़ करना है, इसे रगड़ना नहीं है अपनी स्किन पर, क्योंकि रगड़ने से हम अपनी स्किन पर माइक्रो टेयर्स कर सकते हैं एंड हम अपनी स्किन को डैमेज कर सकते हैं। सो जब भी, भी आप ये टूल यूज़ करें एकदम हल्के हाथों से ये यूज़ करें, फेस पर ज़्यादा प्रेशर लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये हो गया जी दूसरी step, steaming done, extraction done. अब जाएंगे हम थर्ड स्टेप पे। जैसे ही मैंने एक्सट्रैक्ट कर दिया black heads white heads को फेस में से, हल्का कुनकुना पानी से मैंने अपने फेस को वॉश कर दी। वॉश करने के बाद मैंने विटामिन ई का जो कैप्सूल है वो अपने फेस पे यूज़ किया, एक पूरी कैप्सूल। मैं जानती हूँ कि बहुत सारे लोगों को ये सूट नहीं होता है, सो अगर आपको वो विटामिन ई कैप्सूल सूट नहीं होता तो आप वो यूज़ नहीं करें। अ, ये है विटामिन ई कैप्सूल जो मैंने यूज़ की है। देखो मैंने, मैं तो हमेशा यूज़ करती हूँ। एक मशवरा देना चाहती हूँ, जब भी भी आप कोई नई चीज़ ट्राई करना चाहते हो आप उसका patch test ज़रूर कीजिए, भले ही वो नेचुरल चीज़ क्यों ना हो। आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है क्या वो चीज़ें आपकी स्किन को सूट करती है या नहीं सूट करती है। सो, मैंने जितनी भी चीज़ें ट्राई कर रही हूँ आपके सामने, इस सब चीज़ों का मैंने patch test कर रखी थी एंड वो सारी चीज़ें मेरे स्किन को सूट करती है तो मैं यूज़ कर रही हूँ। सो, बाकायदा आप वो patch test ज़रूर कीजिए बिफोर ट्राइंग एनीथिंग न्यू। हो गया cleansing, हो गया स्टीमिंग, हो गया एक्सट्रैक्शंस। मैंने अपने फेस को इस ऑयल के साथ मॉइस्चराइज़ कर दिया है। अब चलते हैं mask की तरफ। जैसे मैंने कहा है कि mask बनाने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे Aloe Vera Gel और turmeric यानी कि हल्दी एंड शहद यानी कि Honey, ये तीन चीज़ हम मिक्स करके mask बनाएंगे। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे आधा चम्मच Honey ली हूँ यानी कि शहद। अब ये बोल में मैं turmeric यानी कि हल्दी मिक्स करूँगी। एकदम थोड़ा सा turmeric लूँगी, एकदम हल्का सा। ये देखो इतनी सी turmeric जो मैं मिक्स करने वाली हूँ। इसके अंदर Aloe Vera Gel. तो लो जी हमारा mask रेडी है। अच्छे से ब्लेंड कराया। ये ब्लेंड करने के बाद मैंने 10 मिनट के लिए ये फ्रीज़र में रेस्ट कराया ताकि एक कूलिंग इफ़ेक्ट आए। और अब मैं ये mask लगाने जा रही हूँ। आप जी आप हाथों से भी लगा सकते हैं, पर मेरे पास ब्रश है तो मैं ब्रश यूज़ करने जा रही हूँ। तो लो जी लगा दिया मैंने mask. आ, मैंने नेक पर नहीं लगाया है, पर मैं आपको एक मशवरा दूंगी कि जब भी आप ये mask ट्राई करते हो, जो भी चीज़ ट्राई करते हो, हमेशा नेक पर भी लगाइए। हालांकि मैंने नहीं लगाया है, पर आप ज़रूर लगाइए, ठीक है। सो थर्टी मिनट्स के लिए मैं ये mask रखूँगी फेस पर। ड्राई करने के बाद, वॉश करने के बाद मैं आपको मिलती हूँ। लो जी मैंने Face wash कर दिया है। मैंने ये mask थर्टी मिनट्स के लिए रखी थी फेस पर एंड uh, मैंने एक चीज़ नोटिस की है face mask के बारे में कि जैसे जैसे ये ड्राई होती गई वैसे वैसे आ, उसकी जो कंसिस्टेंसी फेस पर वो स्टिकी और स्लाइमी होती गई। मे बी ये Aloe Vera Gel की वजह से होगी। लेकिन ये Face wash करते समय मैंने ये mask एकदम हल्के हाथों से अच्छे से मैंने मसाज कर दिया था। फिर उसके बाद ही मैंने उसे कम्प्लीटली वॉश आउट किया फेस पर से एंड उसकी रिज़ल्ट्स देखो सामने है। मुझे काफ़ी अच्छा लगा। जैसे मैंने ऑनलाइन पढ़ा था कि ये face mask moisturization, anti acne, anti ageing, blemishes, dark spots, pigmentation, हल्का सा सनबर्न है, इन सब चीज़ों के लिए बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये ये फेस पैक। अब बात करते हैं उसकी इमीडिएट रिजल्ट्स के बारे में। मैं काफ़ी खुश हूँ इसकी इमीडिएट रिजल्ट्स देख के। मेरी जो फेस है काफ़ी सॉफ्ट लग रहा है फेस फर्स्ट तो, सेकेंडली काफ़ी ज़्यादा प्लम्प लग रहा है फेस, हाइड्रेटेड लग रहा है। मैंने अपने फेस पर सिर्फ आईलाइनर और लिपस्टिक डाला है और कुछ नहीं, और फेस काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चराइज, जो शाइन, जो ग्लो, जो लस्टर है वो काफ़ी हद तक आ गया है फेस पर। जो डलनेस है वो भी निकल चुकी है। एंड मैं रिकमेंड करूँगी फाइव आउट ऑफ फाइव अगर ये चीज़ें आपको सूट होती है, आपको रिकमेंड करूँगी ये, ये mask तो आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। एंड उसकी जो परफॉर्मेंस है, अभी ब्लेमिशेस तो तुरंत तो नहीं निकलने वाले हैं, ना ही एक्नी की जो स्कार्स है वो तुरंत तो थोड़ी गायब होने वाली है। ये चीज़ें ओवर टाइम जैसे जैसे हम लोग और ज़्यादा यूज़ लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स देख पाएंगे, पर जो फर्स्ट टाइम जो फर्स्ट इंप्रेशन है ये mask के बारे में, I would say ten out of ten.
की जो करेंगे।
मुझे ये mask बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। I hope आपको ये Review पसंद आया एंड मैं रिकमेंड ज़रूर करूँगी। अगर आपकी स्किन एलर्जिक ना हो तो आप ये चीज़ें यूज़ कर सकते हैं बाकायदा patch test करने के बाद। ये जो क्लीनअप की जो स्टेप्स है आप हफ्ते में एक बार ज़रूर यूज़ कीजिए। Kama Ayurveda soap free cleanser is the best. मेरा जो है हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेशन है इसके ऊपर। I just love that soap free cleanser. So तब तक के लिए टेक केयर एंड यस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ लाइक कीजिए, प्लीज़ शेयर कीजिए एंड तब तक के लिए bye, take care, God bless, have a nice Sunday.